नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, Market में आपको अच्छा खासा उछाल देखने को मिला होगा। कल का वीडियो लास्ट में शेयर किया था कि देखो भाई, Market में यहाँ से बुल रैली भी स्टार्ट हो सकती है, क्योंकि गए साल की तरह कॉपी हुआ तब क्या करेंगे। गए साल में मार्च अप्रैल में बहुत बड़ी रैली आई थी, अल्ट कॉइन ने फिफ्टी एक्स जितना भी प्रॉफिट दिया था, हंड्रेड एक्स जितना भी प्रॉफिट दिया था, बट हमें तो only for three X, two X या तो फाइव एक्स का प्रॉफिट मिले तो भी बड़ी बात है। तो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले छोटा सा टेलीग्राम अकाउंट है, इसे जरूर ज्वाइन करें। इसका लिंक हमने नीचे प्रोवाइड किया है। हर एक मतलब हर एक वीडियो यहाँ पर हम शेयर करते हैं, जो भी वीडियो अपलोड होते हैं, साथ ही साथ हर एक चीज़ मतलब कोई भी Market में कोई न्यू अपडेट हो वो भी यहाँ पर हम शेयर कर देते हैं। ऑफिशियल अकाउंट है, इसे जरूर ज्वाइन करें। और कल ही एक नया अकाउंट क्रिएट किया गया है, उस अकाउंट का नेम भी यहाँ पर आप देख सकते हो, online crypto school future call. देखो यहाँ से आपको बिल्कुल फ्री में फ्यूचर कॉल मिलने वाले हैं। इस अकाउंट को भी ज्वाइन करें, कल ही क्रिएट किया गया है। डेली हम पाँच फ्यूचर कॉल शेयर, शेयर करेंगे बिल्कुल फ्री, पाँच जितने करेंगे, कम से कम पाँच, उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो उसमें जो जो डिटेल प्रोवाइड करते हैं उसको फॉलो करो। और ट्विटर अकाउंट को भी ज्वाइन करो, क्योंकि वहाँ पर हम छोटे-छोटे पोस्ट करते हैं, छोटे-छोटे वीडियो बना के पब्लिश करते हैं ट्विटर अकाउंट में, तो आपको काम आएंगे। क्योंकि जो भी अपडेट आएंगी Market में अर्जेंट देना हो तो वो फिर यूट्यूब में हम अपडेट नहीं कर सकते हैं, तो टेलीग्राम या तो ट्विटर दो ही रास्ते हमारे होते हैं, तो सभी यूजर वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब फटाफट यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं कि कल मैंने क्या देखने के बाद ऐसा कहा था कि Market में एक आध उछाल देखने को मिलेगा। कल भी वीडियो शेयर किया था और परसों भी वीडियो शेयर किया था, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पर weekly closing and, uh, monthly closing. कल का एक ग्रीन कैंडल आप देख पा रहे होगे। देखो मैंने जो अंदाज़ा लगाया था कि इस रेंज में बायर बैठे हुए हैं, दो से तीन बार कहा था कि इस रेंज में बायर बैठे हुए, इस रेंज में प्राइस को आने नहीं देंगे, फिर भले जितना भी नेगेटिव न्यूज़ अपडेट हो, क्योंकि बिटकॉइन का फ्यूचर सभी को पता है कि माइक्रो स्ट्रेटजी कितने बिटकॉइन को बाई कर रही है, सेकंड एलोन मस्क कितने बिटकॉइन को होल्ड कर रहे हैं, थर्ड यहाँ पर देखा जाए तो एल साल्वाडोर, तीनों बहुत बड़ी यहाँ पर Crypto करेंसी को होल्ड कर रहे हैं। तो बायर बैठे थे और मैंने ये रेंज देखा और एक क्लोजिंग कल के दिन क्लोजिंग होने वाला था, आपको पता होगा मंथली क्लोजिंग था कल के दिन, तो कैंडल ग्रीन साइड में मूव हो रही थी, तो उनको देखते हुए मुझे लगा कि ये कैंडल बहुत ज़्यादा भी मूव हो सकती है, क्योंकि क्लोजिंग जो नीचे की ओर मिलता रेड में तो प्रॉब्लम हो सकता था। बट ये क्लोजिंग कल प्राइस 39 के अराउंड अराउंड गया, 39,000 यूएस डॉलर के अराउंड अराउंड गया। तुरंत मैंने वीडियो बनाया और कहा कि देखो भाई इसे बाई कर लेना चाहिए, अब मौका को छोड़ना नहीं चाहिए। यहाँ पर एक घंटे का कैंडल आप देखोगे तो पता चलेगा, कल ये 37 वाले एरिया में देखो ये कितना अच्छी तरीके से साइडवेज मूवमेंट में था, 37,000 वाले एरिया में अच्छी तरीके से साइडवेज था और इस रेंज में प्राइस ने होल्ड भी कर लिया था। ऐसा नहीं कि नीचे नहीं आएगा, नीचे भी आ सकता है, क्योंकि मंथली क्लोजिंग हमें अच्छा खासा मिला है। मंथली जो क्लोजिंग हुआ बहुत बड़ी तरीके से हुआ है। और वीकली क्लोजिंग में देखा जाए तो वीकली क्लोजिंग तो नीचे की ओर मिला था कल के दिन, नीचे की ओर मिला था, तो लोगों को क्या लगा कि अब क्या होगा, बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था मंथली क्लोजिंग। तो मंथली क्लोजिंग हमें अच्छा खासा ऊपर की ओर मिला है, फोर्टी थाउजेंड यूएस डॉलर से ऊपर, बहुत अच्छी बात है कि ऊपर मिला। अब ये ट्राई कर सकता है अपने ऑल टाइम हाई जाने की कोशिश कर सकता है बीटीसी।
अभी भले ही थोड़ा छोटा मोटा वीक नीचे आ सकता है, देखो कोई भी कैंडल बनता है नीचे की ओर वीक तो होता ही है। तो अभी के लिए आप रेंज देखोगे, चार घंटे का चार्ट उठा के मैं आपको बता दूँ, बीटीसी अभी फोर्टी थाउजेंड यूएस डॉलर भी आ सकता है। अभी के लिए मैं बता दूँ फोर्टी थाउजेंड वाले एरिया को टेस्ट कर सकता है अगेन, बट मार्केट ज़्यादा बुलिश है तो अगेन मैं मान सकता हूँ तब तक के लिए forty five thousand US dollar वाला जो रेजिस्टेंस है उसे बहुत जल्द ब्रेकआउट कर सकता है। Forty five thousand US dollar वाला जो रेजिस्टेंस है उसे जैसे ही ब्रेकआउट करेगा फिर ये बिटकॉइन चला जाएगा फिफ्टी थाउजेंड यूएस डॉलर वाली रेंज में। बट वहाँ तक बिटकॉइन जाएगा तो अल्ट में कितनी बड़ी रैली आएगी, यहाँ पर आप देखो, मैं बड़े बड़े कॉइन दिखा दूँ। बीएनबी देखो आठ से नौ परसेंटेज प्लस हुआ, इथेरियम देखो ग्यारह से बारह परसेंटेज जितना प्लस हुआ, सोलाना देखो बारह परसेंटेज जितना प्लस हुआ, शिबा देखो आठ परसेंटेज जितना प्लस हुआ, लूना देखो चौबीस परसेंटेज जितना प्लस हुआ, एसएलपी देखो सात परसेंटेज जितना प्लस हुआ, एडा देखो टेन परसेंटेज जितना प्लस हुआ। देखो कल का मैं वीडियो आपको शेयर करता हूँ, परसों का भी, ऐसा नहीं कि मार्केट ग्रीन जाने के बाद ही मैंने बताया कि ये जा सकता है, उसके पहले भी एक वीडियो डाला है। देख मैं दिखाता हूँ तो डायरेक्ट लाइव में दिखाता हूँ। ये था हमारा कल का वीडियो, देखो बुल रैली वाला चौदह घंटे पहले डाला था, तब यहाँ पर प्राइस क्या चल रही थी उसे भी आप देख सकते हो।
हाई फिर से हिट करना, इसलिए इसकी कोई भी बड़ी बात नहीं है। मतलब ऑल टाइम हाई इसका sixty nine thousand twenty dollar है, सिक्सटी नाइन थाउजेंड।
देखो यहाँ पर मैंने जो वीकली कैंडल ओपन किया ग्रीन में मूव हो रही, और मैंने मंथली कैंडल को ओपन किया था कि मंथली आज क्लोजिंग होने वाला है और बहुत बड़ी तरीके से वॉल्यूम आ रहा था, तो मुझे लगा कि बीटीसी क्लोजिंग ऊपर ही होगा और अभी वॉल्यूम भी इतना अच्छा खासा आ रहा है। मैंने इतना भी सोचा कि अभी इतने बड़े बड़े वेल्स, आप वेल्स ही मान सकते हो, माइक्रो स्ट्रेटजी, एलोन मस्क, दूसरे सीजेड भी आप देख सकते हो, तो ये सभी वेल्स है, तो प्राइस को वहाँ से नीचे नहीं जाने देंगे, मुझे इतना पता चल गया था। और देखो भाई मेरे कहने से ऐसे तो हो नहीं जाता, बट थोड़ा अंदाजा हम लगा सकते हैं कि मंथली क्लोजिंग था कल और प्राइस किस तरफ मूव कर रहा है उसको देखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मंथली जब भी क्लोजिंग होता है तब आप मंथली कैंडल ओपन करो और देखना है कि किस तरफ ज़्यादा मूव कर रही है प्राइस। तो प्राइस ऊपर की ओर मूव कर रही थी तो पक्का है भाई मंथली क्लोजिंग बहुत बड़ी चीज़ है, समझ रहे हो। उसके पहले का हम वीडियो यहाँ पर आप लोगों को दिखा देते हैं। और देखो फ्रेंड्स यहाँ पर से आप ये टी शर्ट को आप बाई कर सकते हो, नीचे की ओर देखो ये हमारे डिजाइन किए हुए टी शर्ट है, यहाँ पर नीचे से आप बाई कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर देखो इसके पहले का एक वीडियो था। देखो भाई ये वीडियो में बहुत लोगों ने हंसी उड़ाई थी, क्रिप्टो वाले मार्केट उठने वाला है। ये वीडियो एक दिन पहले का है, मतलब तकरीबन दो दिन होने वाले हैं।
नहीं लगेगा क्योंकि धीरे धीरे सभी कंट्री बिटकॉइन को अडॉप्ट कर रही है। ये तो थोड़ा युद्ध युद्ध का प्रॉब्लम यहाँ पर आ गया, इसलिए बिटकॉइन इतना चल नहीं पा रहा है। तो आप।
तो देखो भाई वहाँ पर भी thirty nine thousand one hundred seventy dollar bitcoin चल रहा था, वहाँ से हमने थोड़ा अंदाज़ा लगाया था कि बिटकॉइन अब ज़्यादा तो गिर नहीं पाएगा, गिरेगा थर्टी फाइव आएगा, थर्टी थ्री आएगा, नो प्रॉब्लम, बट ज़्यादा नहीं रुक पाएगा क्योंकि बड़े लोग हैं वहाँ बाई करने के लिए बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। इस प्राइस में बिटकॉइन देखा ही नहीं है उन लोगों ने।
बारह महीने जा चुके हैं। उसके पहले था वहाँ पर बीटीसी, तो बहुत सारे लोगों ने वेट किया। अब ये युद्ध को, युद्ध युद्ध जो चल रहा है वो तो एक मौका है और एक शॉर्ट टर्म के लिए डंप है। तो समझ में आ गया होगा कि बिटकॉइन क्यों नीचे नहीं जा पा रहा है या तो क्यों नहीं जाएगा, और जाएगा तो शॉर्ट टर्म के लिए ही क्यों जाएगा, क्योंकि लोगों को बाई करना है। बिटकॉइन फ्यूचर है। गए साल का मैंने एग्जांपल दिया था, कोरोना होते हुए भी बिटकॉइन में उछाल, सबसे ज़्यादा उछाल आया था और सबसे ज़्यादा प्रॉफिट दिया था। तो ध्यान दो मार्केट में और होल्ड रखो, जब तक bitcoin all time high create नहीं करता तब तक के लिए ऑल्ट अल्ट कॉइन को सेल आउट नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। लाइक ठोक देना, चैनल में जो लोग नए सब्सक्राइब कर लेना। और आज की एक न्यूज़ है, लास्ट में मैं न्यूज़ भी कवर आपको करा देता हूँ। यहाँ पर इस, इस न्यूज़ को सभी लोगों ने नेगेटिव माना था, बट एक पॉजिटिव न्यूज़ अपडेट है। यूक्रेन ने कहा था क्रिप्टो एक्सचेंज वाले को कि रशियन यूज़र का सभी का अकाउंट बैन कर दो, बट यहाँ पर बाइनेंस ने साफ साफ कह दिया कि देखो भाई हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। और क्राकेन ने भी यही कहा था कि हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि रियल ये बिजनेस है, ऐसे युद्ध होने से या तो ऐसे प्रॉब्लम हम क्रिएट नहीं कर सकते, यूज़र का कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूज़र क्या कर सकते हैं इसमें, यूज़र के साथ हम ऐसा नहीं कर सकते, गलत नहीं कर सकते। तो देखो भाई एक पॉजिटिव अपडेट है कि रशियन यूज़र का अकाउंट है वो लोग बैन नहीं करेंगे, ये समझना चाहिए। क्योंकि कल का किसी ने मुझे कमेंट डाला था कि सर एक नेगेटिव न्यूज़ अपडेट है और आप क्यों पॉजिटिव साइड देख रहे हो। देखो भाई ये पॉजिटिव ही है। तो आई होप अब ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, शेयर कर देना, लाइक कर देना, चैनल में जो लोग नए सब्सक्राइब करना। और डेली लाइव होता है हिंदी Crypto School हमारा सेकंड चैनल, उसका भी लिंक नीचे प्रोवाइड किया गया है, वहाँ डेली लाइव होगा। और अब हम टारगेट देना भी स्टार्ट करेंगे, एक बार बिटकॉइन को स्टेबल होने दो।